कि मेरा समर से पहले से ही हमेशा फूल आता है दोस्तों अगर किसी का भी प्लांट हो आप फूल नहीं आ रहा है तो आपको मैं एक उपाय बताती हूं कि इसमें आपको सबसे पहले पांच टेप्स इसके लिए दूंगी नमस्कार दोस्तों नीला मौसल गारण में आपका बहु आपको प्लांट रहे हूं और मेरा सभी पूल हमेसा देते ही रहती है तो मैं इसके लिए आज पांच टिप्स दोई दूँए दोस्तों अगर आपका फूल नहीं आ रही है और इसका ग्रोथ रूखा हुआ है तो क्यों रूखा हुआ है मैं उसका कारण भी बताऊ तो वीड पास कितना प्लांट है और मैं यहाँ सभीत प्लांट को अभी किनारे में की हूँ दोस्तों की धूप जयादा लग रहा है तो बीवर के क्यारण इसमें दिक्कत जादा हो जाती है ते इसके लिए महीं साईट में इसको अभी कर दी हूं अ मैरा सभीत प्लांट स्वस्थ te रहता है कोई भी फूल रुपता नहीं है दोस्तों समर में भी चाहे बिंटर में भी गुड़ाल का प्लांट बहुत ज्यादा फूल देते रहती है जैसे यहां देखें कि एक पीला कनेर है एक गुलाबी कनेर क्या भी ग्रोध देखिए कि कितना सुन्दर है तो मैं इसके तो दोस्तों जिसे देख रहें कि अहां कितना ज़्यादा इसमें ग्रोध लिए हुए है इसका ग्रोध देखिए दोस्तों कि कितना ज़्यादा इसको अगर पूरा तरह से अभी तयार नहीं हुआ है अगर तयार होगा तो कितना ज़्यादा इसमें कली फूल भरता है मेरा स से देखिए तो दोस्तों सबसे पहला चीज है कि अगर अभी समर में आप इसको तयार करना चाहते हैं तो कैसे तयार करेंगे तो सबसे पहला काम होता है कि समर जैसे ही आता है आपको वैसे आप इसको प्रूनिंग करना शुरू कर दिजिए अगर आपका छोटा प्लांट है तो छोटा ही कीजिए लेकि प्रून करना जुरूरी होता है कि प्रूनिंग के मतरब कैसे हुआ जिसे से देखिए कि यह बलंट कर ते अगर चोटा प्रैंट इतना सक जाद होगा इसका घरनत कितना किजिए अगर सभी प्लांट में छोटा छोटा इतना छोटा छोटा पुरून किजेगा तो उसका एक अकार, दो अकार, तीन तरफ भागता है तो अगर तीन तरफ भागा तो आपका तीन ब्रांज तो एक एथी में हो गया तो आपको इसी तरह जिसे यहां ही देखिए न मैं यहां तो आपको इसको 5-6 घंटा के ज़ूप देना ज़ूप देना जुरूरी है तो आप इसको 5-6 घंटा के ज़ूप देना ज़ूप कि अगर ज़्यादा इसमें लूल है जब चल रहा है तो इसको बचाना भी है कि इसको साइड में आप कर दिजिए जैसे देखिए कि आहां मैं साइड में कर दी हूँ तो ज़्यादा धूप इसमें नहीं आता है तीसरा हो गया कि आप इसमें गुड़ाई कीजिए गुड़ाई करना बहुँ ज़्यादा जुरूरी होता है गुड़ाई आप नहीं कीजिएगा तो आपका फूल नहीं होगा ग्रोथ बान लेगा root bonding हो जाता है तो दिकत करता है तो इस तरह से तिसरा काम गुड़ाई करना हो गया चौथा हो गया आपको किसमे कुछ nutrition देना है तो nutrition क्या देना है दोस्तों तो nutrition जैसे देना है आपको खाई करने के बाद इसमें nutrition देना ज़रूरी होता है तचाथा काम nutrition है तो nutrition के मतलब है कि भरपूर मात्रा में इसको खाद दिया दीजिए भरपूर मात्रा में खाद दीजिएगा तभी इसमें growth full सभी आएगी तो दोस्तों इसमें क्या करना है कि आप सबसे पहले गुडाई करने के बाद एक दिन छोड़ दिजिए और छोड़ने लाकर आप इसको जब देते हैं तो जी ओमा जेसे आदखे मैं दिका कर बताती हुं नit इसमें न्यृट्रीशन डाली हूँ इसको इसे रींग नूमा ऐसे बना कर और आप को देना है चारों तरफे इस्तरह से और उसके बाद इस तरह से मीटी से फिर बंद कर दीजिए और उस पर से बंद करने के बाद पाचवा काम हो गया है आपको पानी देना तो पानी भरपूर मात्रा में जब nutrition दे तो पानी दे दें उसके बाद दो-चार दिन के बाद छोड़ दीजिए और ज्यादा गिली भी नहीं करना है ओभर वाटरिंग तो बिल्कुल नहीं करनी हो ओभर वाटरिंग से रूट ज्यादा गलता है आट ड्रेनिंग सिस्टम जो होता है बहुत अच्छा रखनी पड़ती है तो यह थी कुछ टीप्स दोस्तों जो मैं आप लोग के साथ सेयर की ह ते पांच काम आप फोलो कर लेंगे तो आपका फूल आने से तो कोई नहीं रोक सकता है चाहे जैसे भी आप रखे आपका फूल आने से कोई नहीं रोक सकता है मिट्टी अच्छी होगी तो आपका फ्लावरिंग अच्छा होगा बस मिट्टी अच्छा रहेगा तो फ्लाव सारा इत्यादी रहता है तो आप दे दीजेगा तो यह भरपूर मात्रा में और भी तैयार हो जाता है और भी फूल देगी यह थी कुछ शेरिंग दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें ज्यादा ज्यादा सेर करें दोस्तों